ज़्यादा क्वेश्चन लिया गया है। तो फर्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है? फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, अधूरा क्वेश्चन है, लिखा होगा गॉड पार्टिकल। क्या लिखा होगा? गॉड पार्टिकल। गॉड पार्टिकल जिसको हम लोग क्या कहते हैं? गॉड पार्टिकल। गॉड पार्टिकल इसी को हम लोग क्या कहते हैं? ईश्वरीय कण भी कहते हैं, ईश्वरीय कण भी कहते हैं। क्या कहते हैं? ईश्वरीय कण भी कहते हैं। अब देखिए गॉड पार्टिकल किस कण को कहा जाता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? हिग्स बोसोन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Higgs boson. अब देखिए हिग्स बोसोन का जो है खोज किसने किया था, बताया किसने था? गॉड पार्टिकल के बारे में किसने बताया था? तो गॉड पार्टिकल के बारे में पीटर हिग्स ने बताया था। किसने बताया था? पीटर हिग्स ने बताया था। इसी के लिए गॉड पार्टिकल के लिए ही पीटर हिग्स को नोबेल पुरस्कार दिया गया। क्या हुआ? नोबेल पुरस्कार दिया गया था। पीटर हिग्स को गॉड पार्टिकल के लिए ही नोबेल पुरस्कार दिया गया था 2013 में। कब दिया गया था नोबेल पुरस्कार? 2013 में दिया गया था। अब इसको गॉड पार्टिकल कहते किसको है? इसको गॉड पार्टिकल इसलिए कहते हैं क्योंकि ये जो है ना गॉड पार्टिकल, हर एक कण का जो भार होता है ना इसी के द्वारा निर्धारित किया जाता है, इसीलिए इसको हम लोग गॉड पार्टिकल कहते हैं। अब देखिए इसमें ऑप्शन में है बहुत सारा कण, मौलिक कण के बारे में दिखाया गया है, न्यूट्रिनो, मेसोन, पोजिट्रॉन के बारे में। तो इसके बारे में जानने का प्रयास करते हैं ये क्या है। देखिए न्यूट्रिनो लिखिए आप लोग न्यूट्रिनो के बारे में, ठीक है। न्यूट्रिनो, देखिए न्यूट्रिनो क्या है, इसका जो खोज किया था पाउली ने किया था। किसने किया था? पाउली ने किया था। ये जो होता है ना कण, ये द्रव्यमानहीन होता है। क्या होता है? द्रव्यमानहीन होता है, मासलेस पार्टिकल है, आवेशहीन होता है। क्या होता है? आवेशहीन होता है, द्रव्यमानहीन होता है। इस बात को भी आपको याद रखना है। न्यूट्रिनो का जो खोज किया था, बताया था, पाउली ने बताया था। और न्यूट्रिनो के बारे में हम दो चीज़ जानते हैं, इसका जो सिंबल होता है ये एन होता है और इसका जो मास होता है जीरो होता है और चार्ज भी इस पे जीरो होता है। इस बात को आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। तो इसके बारे में जान गए न्यूट्रिनो का, इसका आंसर क्या था? Higgs boson. अब देखिए ये पोजिट्रॉन जो है इसके बारे में जानने का प्रयास करते हैं। पोजिट्रॉन का जो खोज किया था एडरसन ने किया था। कौन सा किया था? एडरसन ने किया था। कौन किया? एडरसन ने किया था। पोजिट्रॉन जो है ये इलेक्ट्रॉन का एंटीकण है, इलेक्ट्रॉन का प्रतिकण है। क्या है? प्रतिकण है। क्या है? इलेक्ट्रॉन का प्रतिकण है। इस प्रतिकण क्यों कहते हैं? प्रतिकण का मतलब क्या होता है, यदि इलेक्ट्रॉन इस डायरेक्शन में गति कर रहा है तो पोजिट्रॉन इस डायरेक्शन में गति करेगा। एंटी पार्टिकल का मतलब ही होता है विरोधी। एंटी बोलते हैं ना गांव में, एंटी आदमी है मेरा, इसका मतलब ही होता है विरोधी आदमी। मतलब ये एक दूसरे से जब मिलता है तो नष्ट हो जाता है, विरोधाभास पैदा हो जाता है। इसलिए हम लोग पोजिट्रॉन को इलेक्ट्रॉन का एंटी पार्टिकल कहते हैं। इस बात को याद रखिएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सा परमाणु, क्या है, परमाणु का भाग नहीं है। जब भी नहीं वाला क्वेश्चन आएगा ना उसको आप लोग घेर दीजिएगा, जिससे क्वेश्चन गलत होने की संभावना कम हो जाती है। तो कह रहा है कि परमाणु का भाग नहीं है, पहले दो तीन चार बात सीखिए परमाणु के बारे में। देखिए परमाणु को, परमाणु अविभाज्य है, परमाणु अविभाज्य है किसने कहा था? डाल्टन ने कहा था। किसने कहा था? परमाणु अविभाज्य है किसने कहा था? डाल्टन ने कहा था। परमाणु विभाज्य है, परमाणु विभाज्य है इसको किसने बताया था? रदरफोर्ड ने बोला था। किसने बोला था? रदरफोर्ड ने बोला था। दो चीज आप लोग जान गए। अब परमाणु का जो मौलिक कण है, परमाणु का तीन कण है मौलिक ओरिजिनल जो तीन प्राकृतिक वाला कण है, एक हो गया इलेक्ट्रॉन आपका, क्या हो गया, एक इलेक्ट्रॉन हो गया, एक हो गया प्रोटॉन हो गया, ठीक है, एक क्या हो गया, न्यूट्रॉन हो गया। इस बात को आप लोग याद रखिए। क्या हो गया, परमाणु का तीन कण, एक इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, इस बात को आप लोग याद रखिए। परमाणु अविभाज्य किसने बताया? डाल्टन ने। परमाणु विभाज्य किसने बताया? रदरफोर्ड ने। अब देखिए कह रहा है परमाणु का भाग नहीं है, तो इलेक्ट्रॉन तो है, प्रोटॉन भी है, न्यूट्रॉन भी है। अब देखिए एक फोटोन आ गया, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? फोटोन। अब फोटोन जो है परमाणु का कण नहीं है, बल्कि फोटोन के बारे में बताते हैं, आप लोग लिखिए कॉपी में क्या होता है फोटोन। देखिए फोटोन जो होता है, फोटोन जो होता है, ये जो प्रकाश ऊर्जा होता है ना, प्रकाश ऊर्जा, प्रकाश ऊर्जा जो प्रकाश ऊर्जा है, इसका छोटा छोटा बंडल जो होता है ना, वही होता है प्रकाश ऊर्जा का छोटा छोटा पैकेट, छोटा छोटा पैकेट जो होता है वही फोटोन होता है। इस बात को आप लोग याद रखना है। जो फोटोन है ये आवेशहीन होता है। क्या होता है? आवेशहीन होता है। उसके बाद ये द्रव्यमानहीन भी होता है, इस बात को याद रखना है आपको, ठीक है। ये आवेशहीन और द्रव्यमानहीन दोनों होता है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? फोटोन हो जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा एक अणु परमाणु कण नहीं है। फिर से बोल रहा है क्या नहीं है। देखिए अभी जस्ट हम बताए थे परमाणु के बारे में, दो बात तीन बात बताए थे आपको। एक बताए थे इलेक्ट्रॉन के बारे में, एक बताए थे प्रोटॉन के बारे में, एक बताए थे न्यूट्रॉन के बारे में। ये तीनों तो परमाणु का कण है, लेकिन देखिए न्यूट्रॉन भी है, प्रोटॉन भी है और इलेक्ट्रॉन भी है, लेकिन एक चीज आ जाता है ड्यूट्रॉन परमाणु का कण नहीं है। तो ड्यूट्रॉन जो होता है, ये ड्यूट्रॉन जो होता है, ड्यूट्रॉन का जो ये ड्यूट्रॉन होता क्या है पहले इसके बारे में आप लोग जानिए। ये जो हाइड्रोजन है।
हाइड्रोजन है इसका तीन गो समस्थानिक होता है, एक होता है प्रोटियम, एक होता है ड्यूटेरियम, एक होता है ट्राइटियम। तो परमाणु जो हाइड्रोजन है इसका तीन समस्थानिक, एक प्रोटियम, एक ड्यूटेरियम, एक ट्राइटियम। तो प्रोटियम का जो होता है समस्थानिक किसको कहते हैं? जिसका परमाणु संख्या सेम होता है लेकिन परमाणु द्रव्यमान अलग अलग होता है, उसको हम समस्थानिक कहते हैं। तो सब, इसका सबका परमाणु संख्या सेम होता है लेकिन इसका परमाणु द्रव्यमान एक, इसका दो, इसका तीन। तो ये जो दूसरा है जिसका परमाणु द्रव्यमान दो है, यही जो हाइड्रोजन का समस्थानिक है, इसी को हम लोग क्या कहते हैं? ड्यूटेरियम कहते हैं। ड्यूट्रॉन नहीं है, ड्यूटेरियम लिख दीजिए। ड्यूटेरियम के बारे में, ड्यूटेरियम, यही ड्यूटेरियम के बारे में बताया जा रहा है। तो क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है हाइड्रोजन का कितना समस्थानिक है? तीन समस्थानिक है। कौन कौन है? प्रोटियम है, ड्यूटेरियम है, ट्राइटियम है। पूछेगा हाइड्रोजन का वैसा समस्थानिक जो रेडियो एक्टिव है, तो कौन सा हो जाएगा? रेडियो, रेडियो एक्टिव समस्थानिक कौन सा हो जाएगा? रेडियो एक्टिव समस्थानिक कौन है हाइड्रोजन का? तो ट्राइटियम है। इस बात को भी आपको याद रखना है। तो परमाणु का तीन कण, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, तो इसमें इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन है, लेकिन ड्यूटेरियम जो है, ड्यूट्रॉन जिसको ड्यूटेरियम, ये नहीं है। इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ध्यान से आप लोग कमेंट भी कीजिए, आप लोग को जो डाउट है उसको पूछिए आप लोग, निश्चित रूप से उसका जवाब दिया जाएगा। डेली आके जुड़िए, अच्छे अच्छे कंटेंट स्पेशल क्वेश्चन के साथ आते हैं जो एग्जाम में आपको अच्छा फायदा पहुंचाएगा। देखिए रेडियो एक्टिविटी है, क्या है रेडियो एक्टिविटी? ध्यान से समझिएगा, इस क्वेश्चन में बार बार गलती हो जाता है कि रेडियो एक्टिविटी का आविष्कार किसने किया था। तो रेडियो एक्टिविटी का आविष्कार किसने किया था? तो हेनरी बेकुरल ने किया था। किसने किया था? हेनरी बेकुरल ने किया था। हेनरी बेकुरल ने किया था। इस बात को याद रखिएगा, मैडम क्यूरी ने मार्क आ जाना है, इस बात को ध्यान से। रेडियो एक्टिविटी का खोज किसने किया, आविष्कार किसने किया था? हेनरी बेकुरल ने किया था। अब देखिए एक और एक आंसर क्या हो जाएगा इसका, बी नंबर। ठीक है, अब देखिए रदरफोर्ड के बारे में जानते हैं। रदरफोर्ड नाभिक के बारे में बताया, नाभिक के बारे में किसने बताया था? रदरफोर्ड बताया था। अब देखिए नाभिक में कौन कौन कण होता है, नाभिक में कौन कौन होता है? एक प्रोटॉन होता है, एक न्यूट्रॉन होता है, और इलेक्ट्रॉन क्या करता है? चक्कर काटता है, चारों साइड चक्कर काटता है, वो इलेक्ट्रॉन होता है। ठीक है, नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है। ठीक है, अब देखिए रदरफोर्ड नाभिक के बारे में बताया था। अब देखिए बोर के बारे में, एक बोर ब्यूरी थ्योरी होता है। बोर जो है, बोर एक साइंटिस्ट है, केमिस्ट थे, साइंटिस्ट थे। बोर के बारे में जानते हैं। ये बोर्स थ्योरी जब पढ़िएगा परमाणु संरचना चैप्टर में, बोर्स थ्योरी के बारे में बताए थे। जो कक्षा होता है, जो कक्षा होता है जिसको सेल कहते हैं अपना लोग, जिसको सेल कहते हैं, जो कक्षा होता है उसमें अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या, अधिकतम अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या, इलेक्ट्रॉनों की संख्या टू एन स्क्वायर होता है। किसने बताया था? बोर ने बताया था। किसने बताया था? बोर ने बताया था। बोर थ्योरी पढ़िएगा तो इसके बारे में जानिएगा, इस बात को आपको याद रखना है। अब देखिए एक क्वेश्चन आपसे पूछेगा, थ्योरेटिकल बात है कि मैडम क्यूरी को नोबेल पुरस्कार सर्वप्रथम किसके लिए मिला था? रेडियम के खोज के लिए मिला था। इस बात को भी आपको याद रखना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार आप लोग फंसिएगा कि फोटोग्राफिक प्लेट जो होता है सबसे ज़्यादा प्रभावित, मतलब काला करने का करने वाला किरण कौन है? फोटोग्राफिक प्लेट को सबसे ज़्यादा काला जो ब्लैक कलर कर देता है, जो इफेक्ट करता है, वो कौन सा किरण है, उसके बारे में बताना है। तो देखिए एक ऑप्शन है अल्फा, के बाद हो गया ये गामा का सिंबल है, ये बीटा है और ये यूवी किरण है, अल्ट्रा वायलेट रे ऑप्शन में दिया हुआ है। देखिए जो सर्वाधिक काला करता है, जो किरण सर्वाधिक फोटोग्राफिक प्लेट को काला करता है वो अल्फा होता है, उससे थोड़ा कम काला करता है बीटा होता है, और सबसे कम इफेक्ट फोटोग्राफिक प्लेट पर डालता है तो वो गामा किरण होता है। इस बात को याद रखिएगा, ध्यान रखना है जो अल्फा किरण होता है वो फोटोग्राफिक प्लेट को ज़्यादा प्रभावित करता है और उससे जस्ट थोड़ा सा कम बीटा किरण प्रभावित करता है, और गामा किरण नाम मात्र का इफेक्ट डालता है फोटोग्राफिक प्लेट पर। इस बात को याद रखना है। अल्फा बीटा गामा से दो तीन पॉइंट और लिखिए आप लोग। देखिए भेदन क्षमता, भेदन क्षमता के बारे में लिखिए। भेदन क्षमता सबसे ज़्यादा किसका होता है? सबसे ज़्यादा गामा का होता है, उसके बाद बीटा होता है, और सबसे कम किसका होता है भेदन क्षमता? अल्फा का होता है। अब एक क्वेश्चन और पूछता है यहाँ से, अल्फा बीटा गामा ऑप्शन में रहेगा, क्वेश्चन रहेगा कि निम्नलिखित में विद्युत चुंबकीय तरंग का उदाहरण कौन है, और ऑप्शन में रहेगा अल्फा बीटा गामा। तो एक गामा किरण ऐसा है जो विद्युत चुंबकीय तरंग का उदाहरण है। इस बात को आप लोग कॉपी में नोट कीजिए, बार बार सेट में आपको आएगा इस टाइप का क्वेश्चन और गलत मार के आ जाइएगा, तो नंबर मेरिट बनाना है तो अच्छे से इस बात को लिखिए, ठीक है। अब देखिए ये हो गया गामा सबसे ज्यादा, उसके बाद बीटा सबसे कम, अल्फा भेदन क्षमता जिसका पेनेट्रेटिंग पावर कहते हैं, उसके बारे में बताए हैं, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, छठा नंबर क्वेश्चन। देखिए सिक्स नंबर क्वेश्चन क्या है, सिक्स नंबर क्वेश्चन है कि एक ठोस का सीधे गैस में परिवर्तन को क्या कहते हैं। देखिए यहाँ से दो दो तीन क्वेश्चन क्रिएट होता है। DAROGA का जो एग्जाम था, DAROGA के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा था कि ये नहीं क्वेश्चन था कि ठोस का सीधे गैस में परिवर्तन, क्वेश्चन था कि गैस का द्रव में परिवर्तन किए बिना ठोस में परिवर्तन को क्या कहते हैं। DAROGA में क्वेश्चन पूछा था जो 17 दिसंबर को एग्जाम हुआ था, 17 दिसंबर को जो एग्जाम हुआ था उसमें क्वेश्चन था गैस का सीधे द्रव, गैस का सीधे ठोस में परिवर्तन, गैस का सीधे ठोस में परिवर्तन पूछा था।
द्रव में जाए बिना, इस बात को याद रखना, गैस का सीधे ठोस में परिवर्तन द्रव जो अवस्था होती है उसमें जाए बिना ठोस में परिवर्तन को कौन सा प्रक्रिया कहते हैं? इसको हम लोग क्या कहते हैं? डिपोजिशन कहते हैं। क्या कहते हैं? डिपोजिशन कहते हैं। इसको हिंदी में क्या कहते हैं? निक्षेपण कहते हैं। इस बात को याद रखिए, डायरेक्ट आपको रेलवे का जो एग्जाम होने वाला है, डायरेक्ट छपने वाला सवाल है, गैस का सीधे ठोस में परिवर्तन क्या होता है? डिपोजिशन कहलाता है, निक्षेपण कहलाता है। इस बात को याद रखिएगा। लेकिन क्वेश्चन ये नहीं है, क्वेश्चन है कि ठोस का सीधे गैस में परिवर्तन, वो था ये। अब पूछ रहा है ठोस का सीधे गैस में परिवर्तन, जो ठोस है इसका डायरेक्ट गैस में परिवर्तन होगा, मतलब द्रव में जाए बिना। ध्यान से देखिएगा, लिख लिए आप लोग, देखिए समझा रहे हैं। देखिए ठोस होता है, उसके बाद द्रव में जाता है, द्रव में, उसके बाद गैस में जाता है, ठीक है, ये तीन कंडीशन होता है। डायरेक्ट ठोस से जब डायरेक्ट गैस में चल जाएगा उसको हम लोग ऊर्ध्वपातन कहते हैं। क्या कहते हैं? ऊर्ध्वपातन कहते हैं। क्या कहते हैं? ऊर्ध्वपातन कहते हैं, ठीक है। अब डायरेक्ट गैस से गैस से ठोस में आएगा, इसको क्या कहते हैं? निक्षेपण कहते हैं। इस बात को याद रखिएगा आप लोग, गैस से सीधे ठोस में निक्षेपण, ठोस से सीधे गैस में ऊर्ध्वपातन, तो याद रखना है। तो कह रहा है ठोस का सीधे गैस में परिवर्तन, तो आंसर हो जाएगा ऊर्ध्वपातन। यदि क्वेश्चन रहता गैस से सीधे ठोस में परिवर्तन, तो आंसर हो जाता निक्षेपण। आंसर क्या होता? निक्षेपण। इस बात को याद रखिएगा। तो ऊर्ध्वपातन कुछ एग्जाम्पल है ऊर्ध्वपातन का। ऊर्ध्वपातन का एग्जाम्पल आप लोग याद रखिए, डायरेक्ट पूछेगा आपको एग्जाम में। ऊर्ध्वपातन का एग्जाम्पल सबसे जनरल एग्जाम्पल है कपूर, naphthalene, naphthalene, ammonium chloride NH4Cl। जल्दी से लिखिए, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेगा नेफ्थलीन किस प्रक्रिया का उदाहरण है, तो हो जाएगा ऊर्ध्वपातन। कपूर किसका उदाहरण है, तो ऊर्ध्वपातन। NH4 जिसको अमोनियम क्लोराइड कहते हैं, जिसको अमोनियम क्लोराइड कहते हैं, अमोनियम क्लोराइड कहते हैं, ये किसका एग्जाम्पल है, तो ये भी ऊर्ध्वपातन का एग्जाम्पल है। तीनों आप लोग लिखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आप लोग कमेंट में आंसर भी करते रहिए, ठीक है। कमेंट बॉक्स में आंसर कीजिए, कुछ डाउट है डाउट को भी पूछिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, सातवां नंबर क्वेश्चन पे। देखिए सातवां नंबर क्वेश्चन क्या है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको फंसाएगा इसमें। देखिए तीन पॉइंट बताएंगे, तीनों पॉइंट को आपको याद रखना है। क्या है क्वेश्चन? क्वेश्चन है कि वनस्पति तेल से वनस्पति घी बनाने में प्रयुक्त होने वाली गैस का नाम बताना है। क्या पूछ रहा है? वनस्पति तेल से वनस्पति घी में परिवर्तन जो प्रयुक्त होता है, जो गैस जब वनस्पति तेल को हम लोग वनस्पति घी बनाएंगे तो एक गैस प्रयुक्त होता है, उस गैस का क्या नाम है? जनरल क्वेश्चन है, लेकिन इसमें जो कंटेंट बताएंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, लिख लीजिएगा, डायरेक्ट यहाँ से दो तीन क्वेश्चन पूछेगा। देखिए, जब वनस्पति तेल जो होता है, क्या होता है? वनस्पति तेल को जब हाइड्रोजन के साथ हाइड्रोजन के साथ निकेल जो उत्प्रेरक होता है, क्या है? निकेल उत्प्रेरक की उपस्थिति में 150 से 180 डिग्री सेल्सियस तक। देखिए, वनस्पति तेल को हाइड्रोजन की उपस्थिति में निकेल उत्प्रेरक के साथ 150 से 180 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर हीट करते हैं तो वनस्पति घी का निर्माण होता है, वनस्पति घी बनता है। इस बात को लिख लीजिए, क्या बनता है? वनस्पति घी। तो क्वेश्चन में था कि वनस्पति तेल से वनस्पति घी बनाने में कौन सी गैस यूज हो रहा है, तो हाइड्रोजन गैस यूज हो रहा है। यदि यहाँ पे क्वेश्चन पूछता किस उत्प्रेरक का यूज करते हैं, तो निकेल उत्प्रेरक का यूज करते हैं। पूछेगा कितना टेम्परेचर देते हैं, तो 150 से 180 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर देते हैं। इस बात को याद रखना है आपको, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, इसको याद रखना है। अब देखिए देखिए कार्बन डाइऑक्साइड के बारे में है, नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है। देखिए, जब ऑक्सीजन गैस आपको बोलेगा ना, जब भी ऑक्सीजन गैस की चर्चा करेगा उसका न्यूमेरिकल यदि आप बना रहे हैं O2 का प्रयोग करना है। जब ऑक्सीजन तत्व की बात करेगा तो O का प्रयोग करना है, मतलब ऑक्सीजन सिर्फ परमाणु की बात कर रहा है। जैसे हम बताए थे आपको, तत्व के सूक्ष्मतम कण को क्या कहते हैं? परमाणु कहते हैं। यौगिक के सूक्ष्मतम कण को क्या कहते हैं? अणु कहते हैं। बात को हम बता चुके हैं पिछले लेक्चर में, ठीक है। तो आपको ये चब ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको लिखना है कॉपी में, डायरेक्ट यहाँ से दो तीन क्वेश्चन पूछ सकता है, तो लिख लीजिए आप लोग इसका, ठीक है। आठवां नंबर क्वेश्चन देखिए, जनरल एग्जाम बहुत ज़्यादा पूछता है, जनरल क्वेश्चन है। कहता है कि जब इनो इनो लवण को जल में डाला जाता है तो बुलबुला छोड़ता है। जब इनो को पानी में डालते हैं तो बुलबुला छोड़ता है कि नहीं? देखिए, जब इनो को हम जब हम इनो को डालते हैं पानी में तो बुलबुला छोड़ता है। देखिए, बुलबुला जब हम जब छोड़ता है इनो लवण को जब हम डालते हैं पानी में तो बुलबुला छोड़ता है, तो वो कौन सा गैस होता है? तो CO2 gas होता है। कौन सा गैस होता है? CO2 gas होता है। इस बात को आपको याद रखना है, कौन सा गैस होता है? CO2 gas होता है। जब इनो लवण को हम डालते हैं पानी में तो बुलबुला छोड़ता है, तो कारण क्या है इसका? CO2 gas कारण है। इस बात को याद रखना, ठीक है।
आप आंसर दीजिए इसका, ठीक है, बी नंबर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आयोडीन युक्त लवण में क्या रहता है। बहुत जनरल क्वेश्चन लग रहा है लेकिन क्वेश्चन में फंसाने वाला है। आयोडीन युक्त लवण में क्या होता है? आयोडीन युक्त लवण जो होता है, ऑप्शन है कैल्शियम आयोडाइड होता है, मैग्नीशियम आयोडाइड होता है, आयोडाइड होगा ये डाइन लिख दीजिए, मैग्नीशियम आयोडाइड होता है, पोटेशियम आयोडाइड होता है। देखिए जब आयोडीन युक्त लवण की हम बात करते हैं ना, उसमें पोटेशियम आयोडाइड होता है, ठीक है। क्या होता है? पोटेशियम आयोडाइड होता है। इसका इस आंसर को याद रखना है। आयोडीन युक्त लवण जो होता है वो क्या होता है? पोटेशियम आयोडाइड होता है। पोटेशियम आयोडाइड का फॉर्मूला क्या होता है? के आई होता है, पोटेशियम आयोडाइड का फॉर्मूला होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, दस नंबर क्वेश्चन, ठीक है। देखिए दसवां नंबर क्वेश्चन क्या है? तत्व जो उर्वरक में नहीं पाया जाता है। देखिए उर्वरक क्या होता है? उर्वरक और खाद में अंतर होता है, इस बात को आपको याद रखना है। उर्वरक और खाद में अंतर होता है। उर्वरक जो होता है, उर्वरक का एग्जाम्पल क्या है? डीएपी है, पोटास है, जो अपने लोग खेत में डालते हैं दुकान से खरीद के, खाद दुकान से, डीएपी, पोटास हो गया, जिंक डालते हैं, ये सब क्या है? उर्वरक है, ठीक है। ये जल का जो संचय करता है बहुत ज्यादा, बहुत कम करता है। जल का संचय क्या करता है? कम करता है, यानी कि जल का संचय, जल का संचय कम करता है, ठीक है। बात को आपको याद रखना है, जल का संचय कम करता है। लेकिन जो खाद होता है, जब हम खाद की बात करेंगे, खाद की बात जब हम करते हैं तो ये प्राकृतिक ढंग से जल का संचय अधिक करता है। क्या करता है? जल का संचय अधिक करता है, इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। क्वेश्चन है तत्व जो उर्वरक में नहीं पाया जाता है, तो हाइड्रोजन जो है ना वो तत्व उर्वरक में नहीं पाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यूरिया में उपस्थित तत्व। देखिए यूरिया का फॉर्मूला क्या होता है? NH2 होता है, CONH2 होता है। अब देखिए पूछ रहा है, कोई भी फॉर्मूला दे देगा और पूछेगा उसमें कौन कौन सा तत्व होता है, जो फॉर्मूला दे दे उसमें जो तत्व मौजूद होता है वही तत्व होगा। देखिए यहाँ नाइट्रोजन है, हाइड्रोजन है, कार्बन है, ऑक्सीजन है, जिस ऑप्शन में मार दीजिए। देखिए यहाँ पे नाइट्रोजन है, कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन इसमें नहीं है तो ये नहीं होगा। अब देखिए इसमें ऑक्सीजन कार्बन है, इसमें देखिए कार्बन है, ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, ये हाइड्रोजन डाल दीजिए ऑप्शन में तो यही आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये क्या है, यूरिया का फॉर्मूला है, यूरिया का सूत्र, ठीक है, यूरिया का सूत्र है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए यहाँ से आपको क्वेश्चन, जनरल क्वेश्चन है, आपको बार बार पूछता है तो आप याद रखिए, सिंपल है, आप लोग जवाब कमेंट बॉक्स में भी दे सकते हैं। एक हॉर्स पावर किसके बराबर होता है, तो 746 वाट के बराबर होता है। अब देखिए जो पावर होता है, जिसको हम लोग शक्ति कहते हैं, जो पावर होता है जिसको हम शक्ति कहते हैं, शक्ति क्या होता है, कार्य बटे कार्य बटे समय, कार्य बटे समय, यानी कि W बाई टी को हम लोग पावर कहते हैं। मतलब कार्य करने, यदि डिफिनेशन के तौर पे पूछेगा तो कार्य करने की दर को, कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं। जब भी दर शब्द आए ना तो समय से तुलना कर दीजिएगा, जब भी दर शब्द की बात हो समय से तुलना कर देना। जो भी कोई फॉर्मूला बनेगा यदि रेट की बात करता है तो समय से डिवाइड कर देना, इस बात को याद रखना है आपको, ठीक है। अब देखिए जो पावर का जो फॉर्मूला होता है, पावर का बहुत सारा फॉर्मूला होता है। एक होता है वी स्क्वायर बाय आर, ठीक है, वी स्क्वायर बाय आर, उसके बाद वी आई होता है, आई स्क्वायर बाय आर होता है। ये सब विद्युत धारा के चैप्टर से रिलेटेड है, इसको भी आपको याद रखना है, ठीक है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलिए, तेरह नंबर, तेरह नंबर क्वेश्चन, ठीक है, बायोलॉजी का क्वेश्चन है, सोचिएगा बन जाएगा, सिंपल पूछा हुआ है एएलपी में प्रीवियस ईयर में। प्रजाति की व्यक्तिगत संख्या को बनाए रखने के लिए उनके विलोपन को रोकने के लिए, देखिए कोई प्रजाति है उसके प्रजाति को बनाए रखने के लिए, विलोपन को रोकने के लिए प्रजनन की आवश्यकता होगी, जनन की आवश्यकता होगी। तो जो जब रोकना है, जैसे कि देखिए कोई प्रजाति की संख्या दो थी, अब उस प्रजाति को चार करना, जैसे मनुष्य है, जनसंख्या अभी हंड्रेड है, उसको 110 करना है तो क्या करना पड़ेगा, प्रजनन करना पड़ेगा। श्वसन तो होगा नहीं, श्वसन से तो प्रजाति की संख्या बढ़ेगी नहीं, तो क्या हो जाएगा, प्रजनन हो जाएगा। इस बात को आपको याद रखना है। देखिए श्वसन के बारे में दो तीन पॉइंट आपको याद रखना है। श्वसन के बारे में इसका आंसर प्रजनन हो जाएगा। श्वसन के बारे में जब हम लोग सांस लेते हैं, क्या करते हैं, सांस लेते हैं और क्या होता है, सांस छोड़ते हैं।
सांस लेते हैं, सांस छोड़ते हैं, ठीक है, सांस लेते हैं, सांस छोड़ते हैं। जब हम ऑक्सीजन की बात करते हैं इक्कीस परसेंट लेते हैं, इक्कीस परसेंट लेते हैं, लेकिन जब हम छोड़ते हैं तो सत्रह परसेंट ही छोड़ पाते हैं, ठीक है। जब हम ऑक्सीजन को लेते हैं सांस तो इक्कीस परसेंट लेते हैं, लेकिन छोड़ते कितना है, सत्रह परसेंट छोड़ते हैं। लेकिन जब हम नाइट्रोजन की बात करेंगे तो अठहत्तर परसेंट सांस में लेते हैं, लेकिन छोड़ते कितना है, अठहत्तर परसेंट ही छोड़ते हैं। जब कार्बन डाइऑक्साइड की बात कीजिएगा, सी ओ टू की बात कीजिएगा तो जीरो पॉइंट जीरो फोर परसेंट लेते हैं, लेकिन छोड़ते कितना है, चार परसेंट छोड़ते हैं। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको लिख लीजिए आप, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, चौदह नंबर। देखिए चौदहवां नंबर क्वेश्चन क्या है, कहता है निम्नलिखित गैसों में से किसकी वजह से ब्रेड या केक फूलता है और नरम और सुगंधित बन जाता है। जब इस टाइप का क्वेश्चन आता है ना, ब्रेड या अभी क्वेश्चन पढ़े थे इनो, इनो को जब पानी में डालते तो बुलबुला छोड़ता है, वो सब किस गैस के कारण, तो इस टाइप का क्वेश्चन जो होता है ना वो क्या होता है, सी ओ टू गैस होता है। इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी ओ टू गैस। अब देखिए ये तो ब्रेड और केक सुगंधित बनता है, लेकिन जो ब्रेड सड़ता है, जब ब्रेड क्या होता है, सड़ता है, तो किसके कारण होता है, कवक के कारण होता है। और वो कवक किसके कारण ब्रेड सड़ता है, कवक के कारण। और वो ब्रेड होता क्या है, उस कवक का क्या नाम है, राइजोपस। क्या नाम है, राइजोपस नाम है। उस कवक का क्या नाम है, राइजोपस नाम है। इस बात को याद रखिएगा। ब्रेड नरम और सुगंधित बनता है सी ओ टू गैस के कारण, लेकिन ब्रेड जब सड़ता है तो कवक के कारण सड़ता है, को याद रखना है आपको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पे गलत दिया हुआ है, ओपेरिन होगा, ठीक है। क्या कहता है कि जीवन की उत्पत्ति के बारे में और ओपेरिन का सिद्धांत क्या है, क्या जीवन की उत्पत्ति के बारे में ओपेरिन का सिद्धांत। ये बहुत कम क्वेश्चन मिलता है, सेट में जब मिलेगा तो गलत कर दीजिएगा आप लोग। तो देखिए ओपेरिन का सिद्धांत पूछ रहा है, तो ओपेरिन का जो सिद्धांत था वो रासायनिक प्रभाव से, रासायनिक विकास से संबंधित था। किससे संबंधित था, रासायनिक विकास से संबंधित था। इस बात को रट लीजिए, सेट में डायरेक्ट मिलेगा तो नंबर एक नंबर बढ़ जाएगा। देखिए ओपेरिन का सिद्धांत किससे संबंधित था, रासायनिक विकास से। लेकिन जो वो ग्रेगर जॉर्ज मेंडल का जो सिद्धांत था वो जैविक विकास से संबंधित था, इस बात को याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए चौदहवां नंबर क्वेश्चन क्या है? फोर्टीन नंबर क्वेश्चन, सोलहवां नंबर क्वेश्चन है कि प्रकाश का क्वांटम सिद्धांत किसके द्वारा प्रदान किया गया है? देखिए एक है आइंस्टीन, न्यूटन, फैराडे, प्लांक। देखिए प्रकाश का जो क्वांटम सिद्धांत है, ये क्वांटम सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया? प्लांक का क्वांटम थ्योरी, प्लांक का क्वांटम सिद्धांत, प्लांक का क्वांटम सिद्धांत, प्लांक का क्वांटम सिद्धांत। देखिए क्वांटम थ्योरी किसके द्वारा दिया गया? प्लांक के द्वारा दिया गया। लेकिन आइंस्टीन जो थे इनके द्वारा दो थ्योरी बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। एक है सापेक्षता का सिद्धांत, क्या है? सापेक्षता का सिद्धांत, सापेक्षता का सिद्धांत, और एक है प्रकाश विद्युत प्रवाह, प्रकाश विद्युत प्रवाह। अब आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि आइंस्टीन को नोबेल पुरस्कार किस सिद्धांत के द्वारा मिला था? उसको मिला था प्रकाश का विद्युत प्रभाव के द्वारा आइंस्टीन को नोबेल पुरस्कार मिला था 1921 में। इस बात को याद रखिएगा क्योंकि कंफ्यूज हो जाइएगा कि सापेक्षता के सिद्धांत के लिए नोबेल पुरस्कार मिला या प्रकाश विद्युत प्रवाह के लिए नोबेल पुरस्कार मिला, तो इस बात को आपको याद रखना है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा कि क्वांटम थ्योरी, प्लांक का क्वांटम थ्योरी आप लोग पढ़े होंगे। उसके बाद देखिए न्यूटन के बारे में, न्यूटन का था, न्यूटन का तीन नियम था, ठीक है। अब देखिए पहला नियम से क्या होता था, बल की परिभाषा मिलती थी। दूसरे नियम से क्या होता था, बल का व्यंजक प्राप्त होता है। अब तीसरा नियम था, जो तीसरा नियम रिएक्शन, एक्शन और रिएक्शन फोर्स के बारे में बताता था। तो इस बात को याद रखना, ठीक है। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। सापेक्षता का सिद्धांत और प्रकाश विद्युत प्रभाव का सिद्धांत दिए थे आइंस्टीन, लेकिन नोबेल पुरस्कार प्रकाश विद्युत प्रभाव के लिए मिला था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सत्रहवां नंबर क्वेश्चन, देखिए सत्रहवां नंबर क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित उदाहरणों में किसके द्वारा एथलीट त्वरित वेग अधिकतम होता है? क्या होता है? त्वरित वेग अधिकतम होता है। देखिए जब हम त्वरण की बात करते हैं, जब हम त्वरण की बात करते हैं तो वेग में परिवर्तन की दर को कहते हैं, वेग में परिवर्तन की दर, परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं। इस बात को आपको याद रखना। तो क्या बोल रहा है कि त्वरित वेग अधिकतम होगा, जहां पे वेग ज्यादा चेंज होगा वहां पे त्वरण अधिक होगा। तो इस बात को याद रखिए, जब ये सर्कल है, वृत्तीय पथ है, यहाँ से यदि चलना शुरू किया है, यहाँ पे वेग v1 है, यहाँ पे वेग v2 है, यहाँ पे v3 है, और यहाँ पे v4 है, तो क्या आपको लगता है कि v1, v2, v3, v4 equal होगा? नहीं, v1 does not equal to v2 does not equal to v3 does not equal to v4, ये बराबर नहीं होगा, इसलिए तो त्वरण इक्वल, त्वरण उत्पन्न होता है। वेग यदि बराबर होगा तो त्वरण उत्पन्न कैसे होगा? इस बात को याद रखिएगा कि जो वृत्तीय पथ पर जब एथलीट दौड़ता है तो त्वरित वेग अधिकतम होता है, इस बात को याद हमेशा रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखिए, क्वेश्चन पिछले सेट में भी आया था, डिस्कशन वाला सेट में। देखिए क्वेश्चन क्या है कि ध्वनि की दृष्टता जो दोहराए प्रतिबिंब का परिणाम होती है उसे क्या कहा जाता है। देखिए जब हम जैसे यहाँ माइक से बोल रहे हैं, उस दीवार से टकरा के पुनः वो आवाज आता है, इको करता है। गांव में क्या बोलते हैं, इको करता है साउंड। क्या करता है? इको करता है साउंड। तो क्या होता है? प्रतिध्वनि इसी को कहते हैं, प्रतिध्वनि। ध्वनि रिपीट होता है। जब ध्वनि, ध्वनि की दृष्टता जो दोहराए प्रतिबिंब का परिणाम होती है उसे क्या कहा जाता है? तो क्या प्रतिध्वनि कहा जाता है। इस बात को याद रखना है, ठीक है। बात समझ में आ रहा है कि नहीं? ठीक है, चलिए आज थोड़ा सा कम है, क्लास में कम हो रहा है, इसलिए जल्दी जल्दी थोड़ा करना होगा। देखिए क्वेश्चन क्या है कि फाइटो हार्मोन क्या होता है। क्या है? फाइटो हार्मोन क्या होता है? देखिए जब भी आपको फाइटो शब्द से संबंधित क्वेश्चन मिले ना, फाइटो शब्द से संबंधित, वो प्रकाश संश्लेषण को दर्शाता है। जब इस टाइप का क्वेश्चन नहीं बने सेट में या एग्जाम में डायरेक्ट इस टाइप का कुछ क्वेश्चन का आंसर खोजना हो और फाइटो शब्द दिया हुआ हो, फाइटो शब्द दिया हुआ है, इसे एक कीवर्ड पकड़ना है, उस कीवर्ड से आंसर निकालना है। फाइटो हार्मोन क्या है? देखिए फाइटो हार्मोन, फाइटो बोलने प्रकाश संश्लेषण से संबंधित है। अब क्वेश्चन में ढूंढिए, शारीरिक प्रक्रिया को प्रभावित करने वाला पौधा द्वारा संश्लेषित नियामक है, नहीं है, प्रकाश संश्लेषण से संबंधित होना चाहिए। देखिए आइए इस पे, प्रकाश संश्लेषण के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला पदार्थ है, जी यही होगा आंसर। जब फाइटो हार्मोन की बात होगा तो वो प्रकाश संश्लेषण के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला पदार्थ है, ठीक है। अब देखिए एक और चीज आपको याद रखना इसमें, एक होता है गुरुत्वानुवर्तन। गुरुत्वानुवर्तन, गुरुत्वानुवर्तन क्या होता है? पौधे का, पौधों का नमी के तरफ बढ़ना, नमी के तरफ बढ़ना क्या है? पौधों का नमी के तरफ बढ़ना क्या होता है? गुरुत्वानुवर्तन होता है। इस बात को याद रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यदि पौधे का नमी के तरफ बढ़ना यदि रहेगा, ऑप्शन में रहेगा फाइटो हार्मोन, फोटो, फोटोट्रोपिज्म। देखिए एक और याद, याद आ गया है, देखिए लिख ही लीजिए, फोटोट्रोपिज्म, फोटोट्रोपिज्म ये क्या होता है? पौधे का प्रकाश की तरफ बढ़ना, पौधों का पौधों का प्रकाश की तरफ बढ़ना, प्रकाश की तरफ बढ़ना। देखिए फोटोट्रॉपिज्म यदि शब्द आता है तो क्या मारना, पौधों का प्रकाश की तरफ बढ़ना। यदि गुरुत्वानुवर्तन आता है पौधों का नमी या जल की तरफ बढ़ना, ये गुरुत्वानुवर्तन होता है। और फाइटो हार्मोन जब आएगा तो प्रकाश संश्लेषण में इस्तेमाल किया जाने वाला पदार्थ ये होता है। ठीक है, ये तीन बात आपको इसमें याद रखना है। गुरुत्वानुवर्तन क्या होता है, पौधे का नमी की तरफ बढ़ना, पौधों का प्रकाश संश्लेषण सॉरी प्रकाश की तरफ बढ़ना क्या होता है, फोटोट्रॉपिज्म होता है। इस बात को याद रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन आज के सेशन का है। और एक न्यूमेरिकल, हर एक सेट में एक न्यूमेरिकल ला रहे हैं आप लोग को, मात्रक एवं बीमा जल्दी हम लोग हम लेकर आ रहे हैं और पूरा फाउंडेशन से जीरो लेवल से बताएंगे। और आप आइए और जुड़िए, ढंग से बताया जाएगा और सिखाएंगे जरूर, सीख के जाइएगा आप लोग। और एग्जाम में क्वेश्चन जो आएगा छूटेगा नहीं। जल्दी प्लान कर रहे हैं, एक सेट डेली आएगा, एक जो लेक्चर होगा एक मतलब फाउंडेशन टाइप का होगा, आप लोग का फाउंडेशन तैयार हो जाएगा। ठीक है, जो नए बच्चे हैं उसके लिए। अब देखिए क्वेश्चन है क्या है, 20 न्यूटन का एक बल है। जब भी न्यूमेरिकल की बात होगा, हम बार बार बोलते हैं, जब भी न्यूमेरिकल की बात होगा, जो फैक्ट दिया हुआ है, डाटा दिया हुआ है, उसको पहले आप लिखिए। जनरल साइंस का जो एग्जाम होता है उसमें आपको डायरेक्ट बनेगा। देखिए 20 न्यूटन का दिया हुआ, एफ क्या दिया हुआ है, 20 न्यूटन दिया हुआ, बात को समझिए। ठीक है, उसके बाद क्या हुआ, 2 मीटर विस्थापित करता है, मतलब विस्थापन मतलब एस कितना दिया हुआ है, 2 मीटर दिया हुआ है। ठीक है, अब पूछ क्या रहा है कि 20 जूल का कार्य करता है, कितना जूल का कार्य करता है, 20 जूल का, यानी कि W दे दिया है 20 जूल। पूछ क्या रहा है, विस्थापन के बीच का कोण क्या होगा, थीटा पूछ रहा है। सब तरह का जब न्यूमेरिकल आएगा इसी तरह से आपको करना है, इस बात को याद रखिएगा। ठीक है, अब देखिए फॉर्मूला क्या होता है, W बराबर, W बराबर फॉर्मूला होता है एफ एस कॉस थीटा। क्या होता है, F S cos theta. W का मान क्या है, 20 जूल दिया हुआ है। देखिए 20 जूल दिया हुआ है, सब फॉर्मूला सेट कीजिए। F कितना दिया हुआ है, 20 न्यूटन दिया हुआ है। S कितना दिया हुआ है, 2 दिया हुआ है। आपको कॉस थीटा निकालना है, उससे थीटा निकाल लेंगे। अब देखिए 20 से 20 कट गया, 2 कॉस थीटा बराबर क्या हो गया, 2 कॉस थीटा बराबर 1 हो गया, तो कॉस थीटा बराबर कितना हो गया, 1/2 हो गया। अब देखिए 1/2 कॉस थीटा का कितना डिग्री पे होता है, तो देखिए कॉस थीटा बराबर कॉस 60 डिग्री, ठीक है। तो थीटा बराबर कितना हो गया, 60 डिग्री, यानी कि थीटा बराबर 60 डिग्री आंसर हो गया। यानी कि आपको इस टाइप का क्वेश्चन देगा तो फॉर्मूला पे पुट कीजिए और आंसर निकाल लीजिए। सिंपल क्वेश्चन है, जिसका आंसर क्या हो जाएगा, ए 60 डिग्री हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए, क्योंकि कॉस थीटा देखिए लिख देते हैं, कॉस 60 डिग्री बराबर एक बटा दो होता है, मैथ में आप लोग पढ़े होंगे, ठीक है। अब देखिए इसका कुछ और देखते हैं, जब W बराबर एफ एस, ठीक है। अब देखिए इसका मात्रक क्या होगा, इसका क्या होता है, फोर्स का न्यूटन, और एस क्या है, एस विस्थापन है, क्या है, विस्थापन है, और विस्थापन का मात्रक क्या होता है, मीटर होता है, क्या होता है, मीटर होता है, तो न्यूटन मीटर हो जाएगा, ठीक है। इस बात को आपको समझना होगा। और कार्य का मात्रक क्या होता है, जूल होता है, क्या होता है, जूल होता है, ठीक है। ठीक है, यहीं पे सेशन समाप्त होता है। फिर से कल आपको लेके आएंगे इसी टाइम में पाँच बजे, कुछ दिन पाँच बजे तक चलेगा, फिर दो बजे से हम लोग आएंगे, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you so much.